नमस्कार स्टूडेंट, जैसा कि आज हम सभी लोग सीखने वाले हैं वाइब्रेटर के बारे में। पिछली वीडियो में मैंने आपको रजिस्टर हो गया, कैपेसिटर हो गया, कॉइल है, डायोड है, ट्रांजिस्टर है, ट्रांसफार्मर है, क्रिस्टल है, स्पीकर रिंगर हो गया, माइक हो गया, और आज हम लोग वाइब्रेटर के बारे में सीखने वाले हैं कि वाइब्रेटर हमारे मोबाइल फ़ोन में एक पार्ट्स लगा होता है, इसका काम होता है कंपन करना। क्या काम करना? कंपन करना, कि जैसे थिरथिराना, ये काम होता है इसका वाइब्रेटर का। अब इसके बारे में पूरा समझेंगे। वाइब्रेटर से वैसे हमारे मोबाइल फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं आती, बस खाली यही प्रॉब्लम आती है कि वो कंपन होना बंद हो जाता है। तो कस्टमर कहता है कि यार देखो मेरे फ़ोन में वाइब्रेट नहीं हो रहा है, या यूजर आता है वो कहता है वाइब्रेट नहीं हो रहा है। जब वाइब्रेट नहीं हो रहा है तो हमें उस लोग को ठीक करना होता है। वाइब्रेटर ठीक करने का क्या होता है, मार्केट में डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ या उससे भी ज़्यादा पैसा लिया जाता है, डिपेंड करता है कस्टमर के ऊपर। लेकिन वाइब्रेटर ख़राब हो जाता है तो हम उसे क्या करेंगे, पहले चेक करेंगे फिर उसे बदल देंगे। लेकिन कैसे चेक करेंगे उसके बारे में पूरा टॉपिक आज मैं आपको सिखाऊंगा। सबसे पहली बात क्या है, बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिन लोग मुझे मैसेज भेज रहे हैं, लोगों के मैसेज भी आ रहे हैं कि सर आज मुझे क्लास में क्या बताएंगे। आज मैंने उनको बताया भी है कि आज के बाद आपको वाइब्रेटर के बारे में आपको सीखने को मिलेगा और आगे डिस्प्ले के बारे में आपको बताऊंगा। नंबर वही अपना six three nine one seven double one seven double one. जो भी सारे students हैं, अगर आपको ये नॉलेज मिल रही है, अच्छी मिल रही है, अच्छी लग रही है, तो आप इसे शेयर करिए ताकि और भी लोग इसमें जुड़ें, उनको ये नॉलेज मिले और वो कोई भी जो टेक्निकल सीखना चाहते हैं, टेक्निकल कोई काम करना चाहते हैं, तो उनको काम करने में कहीं ना कहीं हेल्प हो सके। वाइब्रेटर यह एक पार्ट है जो कंपन करता है। वाइब्रेटर एक पार्ट होता है जिसका काम क्या होता है, फोन के अंदर कंपन करना। तो यह एक पार्ट है जो कंपन करता है। यह मोबाइल फोन में क्या काम करता है, कंपन करता है, मतलब उसको थिरथिराना, ये इसका काम होता है। यह एक पार्ट है जो कंपन करता है। और रियल शेप, रियल शेप का मतलब क्या होता है, बनावट, वो दिखने में कैसा होता है, इस तरीके का बना होता है, या तो ऐसा गोल बना होता है, या तो इस तरीके का बना होता है, या तो ऐसा गोल होता है। ये इसका रियल शेप होता है। वाइब्रेटर का डिनोटिंग लेटर एम होता है या वी आई बी होता है। एम का मतलब होता है मोटर या वी आई बी होता है। सिंबल, वाइब्रेटर का जो निशान होता है वो इस तरीके का निशान बना होता है। ये वाइब्रेटर का क्या होता है, निशान होता है, ऐसा निशान बन जाता है तो इसका मतलब क्या है, वाइब्रेटर है। अब हम बात करेंगे वाइब्रेटर को चेक कैसे करेंगे। ये सारी चीज़ें आप नोट कर लीजिए।
वर्क। यह क्या करता है? कंपन करता है। इसका काम क्या रहता है? कंपन करता है। कंपन कैसे करता है? एक्चुअली क्या होता है, ये कटी हुई मोटर होती है, जैसे मोटर लगी होती है, जैसे मैं कहता हूँ पंखा लगा है, तो पंखे में क्या होता है, ऐसे तीन टांगें होती हैं। अब तीनों टांगों को क्या कर दीजिए, एक टांग काट दीजिए तो दो बचेंगे। जब वो घूमेगा तो वो अपने बैलेंस उसका ख़राब हो जाएगा, तो वो कंपन करेगा, हिलाएगा, तो पूरी जगह को हिला देगा। उसी तरीके से वाइब्रेटर में ऐसा रहता है कि वो कटी हुई मोटर होती है, जब वो घूमती है तो पूरे फ़ोन को हिला देती है, तो वो वाइब्रेशन जनरेट हो जाता है। तो ये इसका प्रोसीजर होता है। अब हम बात करेंगे टेस्टिंग की। वाइब्रेटर का टेस्टिंग क्या होता है, वाइब्रेटर को चेक कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या करना होता है, मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करते हैं। मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करते हैं। चेक करने पर बीप या वैल्यू दे तो ओके। मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करते हैं, चेक करने पर बीप या वैल्यू दे तो ओके। फॉल्टी, कुछ ना दे तो खराब है। मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट करेंगे। बी पॉइंट पर सेट करने के बाद जब आप इसे चेक करेंगे तो चेक करने पर अगर बीप देता है, क्या देता है, बीप देता है या वैल्यू देता है तो सही है, और कुछ नहीं देता है तो खराब है। ये इसका चेक करने का तरीका होता है। दूसरी बात क्या है, वाइब्रेटर यदि काम नहीं करता तो आप उसे क्या काम कर सकते हैं, उसको बैटरी पर डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, या डी सी सप्लाई मशीन से तीन या चार वोल्ट उसे जब आप करंट देंगे तो वो कंपन करेगा। जब वो कंपन करेगा तो इसका मतलब क्या, आपका वाइब्रेटर काम कर रहा है। देखिए अब हम क्या करेंगे, इस चीज़ को हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर के द्वारा क्या करेंगे, इसे चेक करेंगे। आइए देखिए मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ। जैसे मेरे फ़ोन में अगर आप देखेंगे ये वाइब्रेटर लगा हुआ है, ये छोटा सा आपका वाइब्रेटर लगा हुआ है, चारों दिखा, ये एक मोटर होती है, देखिए घूमती है ऐसे, आधी कटी हुई मोटर, इसका बैलेंस बिगड़ जाता है। और आपका ये लगा हुआ है, ये गोल सा होता है, दो शेप में पाया जाता है, या तो इस तरीके का पाया जाता है फ़ोन के अंदर आपका, या तो ऐसा पाया जाता है, या तो ये होगा या तो ये होगा, कोई भी दो फ़ोनों में कोई भी आ रहा है। आजकल ज़्यादातर फ़ोन में ये वाला पाया जा रहा है, ये पहले वाले फ़ोनों में होता था, अब यही वाला आ रहा है। अब क्या करेंगे हम लोग, इसे चेक करेंगे।
मल्टीमीटर को हमने क्या किया, बी पॉइंट पर सेट किया। सबसे पहले क्या करेंगे, हम वाइब्रेटर को चेक करेंगे। ये वाइब्रेटर के दोनों पॉइंट्स हैं, दोनों पॉइंटों को आप क्या करेंगे, ऐसे लगाएंगे, चेक करेंगे। ये देखिए बीप दे रहा है, क्या दे रहा है, चेक करने पर बीप दे रहा है। तो बीप देने का मतलब क्या है, आपका वाइब्रेटर क्या है, सही है। अब आपने क्या किया, इस दो तार वाले को चेक किया, आपने ऐसे चेक किया, चेक करने पर क्या दे रहा है, ये देखिए वैल्यू दे रहा है, तो हमारा क्या है, सही है। आप चाहो तो इसे उल्टा करके भी चेक कर सकते हो, ये बीप दे रहा है। अगर ये चेक करने पर बीप दे या वैल्यू दे, क्या देगा, बीप देगा, वैल्यू देगा तो हमारा सही है, नहीं देगा तो ख़राब है। तो जैसा कि आप सारे स्टूडेंट ने आप लोगों ने सीखा कि हमने वाइब्रेटर को चेक करना, मैंने आपको बताया कि वाइब्रेटर को किस तरीके से चेक करते हैं। तो जो भी सारे स्टूडेंट हैं सब एक एक करके आप क्या करिए, नोट करिए। नोट करने के बाद एक एक करके सारी चीज़ें सीखने को मिल रहा है आपको। और अभी तो हम लोग वाइब्रेटर पे पहुंचे हैं, फिर डिस्प्ले हो गया, टच हो गया, आई सी हो गया, इस तरीके से पूरा हम लोग बेसिक क्लियर करेंगे। जब बेसिक क्लियर होने के बाद फिर आपका चलेगा सर्किट चलेगा कि मोबाइल फ़ोन में आने वाली प्रॉब्लम को सर्किट से हम कैसे रिपेयर करते हैं, सर्किट से कैसे ठीक किया जाता है, क्या ठीक करने का तरीका होता है। लेकिन उससे पहले आप जितना भी हार्डवेयर किया हुआ ना, हार्डवेयर का वन बाई वन करके पूरा प्रैक्टिकल चलेगा कि मतलब आपने जितना भी सारा चीज़ सीखा हुआ है इसका आपको प्रैक्टिकल का वीडियो मिलेगा। उस वीडियो में आप देखेंगे कि कैसे जंपर लगाए जाते हैं, कैसे कंपोनेंट चेक करे जाते हैं, कैसे यूवी ग्लू का इस्तेमाल किया जाता है, कैसे आई सी को बदला जाता है, कैसे डिस्प्ले बदला जाता है, कैसे टच कॉम्बो को रिप्लेस किया जाता है। ये सारा काम जो है ना वो आप स्टेप बाय स्टेप आप प्रैक्टिकल क्लास में सीखेंगे। तो आपको सीखने पर कैसा लग रहा है, क्या सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, कोई भी परेशानी, कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, हमारी टीम आपको आंसर करेगी, उसको जवाब देगी, एक एक करके सारी चीज़ के बारे में समझाएगी। कोई भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो अगर कोई मशीन मंगाना चाहते हैं या उनको कोई भी मशीन चाहिए, चाहे आई सी से संबंधित कोई मशीन हो, आठ सत्तावन डी डब्ल्यू हो या कोई भी वैसी मशीन हो या माइक्रोस्कोप वगैरह हो, ओ सी ए मशीन हो या कोई भी प्रोफेशनल टूल्स है, अगर आपको चाहिए तो आप ऑर्डर कर सकते हैं, मंगा सकते हैं, उस चीज़ों के बारे में समझ सकते हैं। पहले उस चीज़ के बारे में आप प्रॉपर ट्रेनिंग लीजिए, ट्रेनिंग आपको फ्री मिलेगा, उसका कोई पैसा कोई चार्जेस नहीं है। जब आपको टूल्स का पैसा सिर्फ आपको वही पैसा देना है और जो आपको पैसा मंगाने का, जो भेजने का जो पैसा कुरियर चार्ज आएगा वो आपको देना पड़ेगा। बाकी सारा टूल्स आपको यहाँ से मिल जाएगा, चाहे हार्डवेयर से हो चाहे सॉफ्टवेयर से हो, ए से लेकर जेड तक सारे टूल्स आपको मिल जाएंगे। दूसरी बात क्या है कि आपको इस चैनल के द्वारा आपको एक एक करके जो भी मोबाइल फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम आती है वो सारी प्रॉब्लम की आपको एक एक करके सारी पूरी कंप्लीट ट्रेनिंग आपको मिलेगी। बस आपको क्या करना है, आपसे यही हेल्प चाहिए, आप चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लोगों तक चैनल को पहुंचाइए ताकि लोगों को ये पता चले कि मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कितना सहज है, कितना सरल है। और अगर आप एडवांस लेवल की नॉलेज चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि पूरा कंप्लीट सीखना चाहते हैं, क्योंकि ये सारी जो वीडियोस होती है ये सारे इन्फॉर्मेशन वीडियोस हैं। अगर आप पूरा कंप्लीट सीखना चाहते हैं, कंप्लीट तरीके से ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप अपना तीस दिन का अपना प्रोग्राम बना सकते हैं, तीस दिन से पैंतालीस दिन तक का पूरा प्रोग्राम बना सकते हैं और आ करके मेरे पास सीख करके जा सकते हैं।
और अपना अच्छा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत ऐसे लोग हैं जो बिना काम सीखे या बहुत आधा अधूरा सीख लिया, कहीं से ऐसे सीख लिया कि थोड़ा बहुत काम सीख लिया, कहीं दुकान पे बैठ करके सीख लिया, या ऐसा ही करते करते सीख लिया, या यूट्यूब से सीख लिया। तो सर नॉलेज तो हमको मिल जाती है, लेकिन हमको कभी ज़िंदगी में प्रॉपर नॉलेज नहीं मिलती। प्रॉपर का मतलब समझ रहे हैं कि आपके पास कोई फ़ोन आए तो बनना ही चाहिए। सीखने के लिए तो बहुत ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन भी सीख रहे हैं, ऑनलाइन भी सीख लेते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप ऑनलाइन सीख सकते हैं। लेकिन बस ये रहता है कि कुछ ऐसा चीज़ होता है जो आप हमसे आ करके ही सीखते हैं, वो फील होता है कि मतलब महसूस होता है कि सर ने देखिए ऐसे ऐसी लगा दी, ऐसा ही तरीका हुआ, ये ट्रिक हुआ। तो उस चीज़ को जब आप भी करते हुए देखते हैं ना, तो आपके लिए एक बेहतर एक्सपीरियंस होता है। दूसरी बात क्या रहता है कि पैसा तो आदमी को ज़िंदगी भर कमाना है, लेकिन सीखना बॉस एक बार है। अगर एक बार अच्छा सीख लेते हैं तो उसी अच्छे सीखने के साथ साथ आप अपनी कमाई को दिन पर दिन क्या करते रहते हैं, ग्रोथ करते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं। और आप एक ऐसे जगह से जुड़े रहते हैं जहां से आपको मिलता है लाइफ टाइम सपोर्ट कि कभी कोई परेशानी आती है तो आप हमसे फ़ोन करके पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। या उस ग्रुप में आठ साल दस साल से students जो हैं, जो काम कर रहे हैं, वो जुड़े हुए हैं, तो वो क्या काम करते हैं, आपकी हेल्प करते हैं कि भैया हमें ये परेशानी आई, हमने डाल दिया और उसने आपको उसका सोल्यूशन दे दिया। तो एक दूसरे कहीं ना कहीं हेल्प होती रहती है। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। तो पूरा आप जब पाएंगे तो कम्प्लीटली ही सीखेंगे। ये training centre E tech institute नाम से ये कानपुर सागर मार्केट में पड़ता है, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन से संबंधित या लैपटॉप से संबंधित पूरी कंप्लीट नॉलेज या complete tools, complete accessories, parts या कोई भी मोबाइल फ़ोन के अंदर यूज होने वाला पार्ट्स है, वो सारी चीज़ें आपको मिलते हैं। या मोबाइल फ़ोन में यूज होने वाली एसेसरीज, जैसे एसेसरीज में क्या है, जैसे ओरिजिनल चार्जर्स आते हैं, ओरिजिनल हैंड फ्री आती हैं, ओरिजिनल डाटा केबल्स आते हैं, ये तक आपको सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड हो जाती हैं, जो आपको करके देख करके चेक करके आप ले जा सकते हैं या मंगा सकते हैं। Thank you दोस्तों, ओके।